नया साल शुरू नहीं हुआ कि पवन पर फिर अक्षरा के ताबड़तोड़ नए इल्ज़ाम। जी हाँ, अब हम ये कहेंगे कि पवन सिंह पर ही नहीं, भोजपुरी की कई मेल एक्टरों पर ये इल्ज़ाम लगाया है। पहले आप ये सुन लीजिए कि अक्षरा क्या कह रही हैं, फिर हम आपको बताते हैं कि ये सारा माजरा क्या है।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में जो हीरोइन होती है उन्हें सिर्फ काम के लिए रखा जाता है, जबकि सारी रंगदारी जो है वो हीरो की चलती है। ऐसा कई दफ़ा आरोप लगता है। आपके क्या आपका क्या मानना है?
नहीं, हीरो की तो चलती है, ये सच्चाई है। अ, जब फ़िल्में चलती हैं तो कहते हैं लोग हीरो की वजह से चली, और जब फ़िल्में नहीं चलती हैं तो लोग बोलते हैं अरे यार इसमें तो ये हीरोइन थी, तो कभी बोलेंगे अरे यार इसमें तो ये एक्टर है। इस।
एक्चुअली एक इवेंट में अक्षरा सिंह से जब ये सवाल किया गया कि क्या आप मानती हैं कि भोजपुरी में मेल एक्टरों की दबंगई है, तब उस पर अक्षरा सिंह ने ये तीखा, जी हाँ, तीखे सवाल का जवाब दिया और बस अब अब कट और अब भोजपुरी इंडस्ट्री में ये बातें तो तेज हो ही जाएंगी कि भोजपुरी इंडस्ट्री में क्या मेल एक्टरों का ही दबदबा है। वैसे आपको बता दें कि जिस तरह का वर्क अक्षरा सिंह कर रही हैं उसे देखकर ये लगता तो नहीं है, क्योंकि भोजपुरी की इस दबंग एक्ट्रेस के कई गाने आए अकेले और उन्होंने कई अच्छे रिकॉर्ड्स भी बनाए। अब ऐसे में ये कह देना कि हाँ भोजपुरी इंडस्ट्री में सिर्फ मेल एक्टरों की चलती है, वो तो बॉलीवुड में भी चलती है और वो तो साउथ में भी चलती है। वहाँ के भी बड़े बड़े हीरोज अपने मुताबिक की एक्ट्रेस ही फिल्मों में साइन करवाते हैं और अगर जिन एक्ट्रेस से उनकी नहीं बनती तो उनके साथ तो वो तौबा कर लेते हैं काम करने से। इसका सीधा एग्जाम्पल आप सलमान खान, शाहरुख खान और ऋतिक रोशन को भी समझ सकती हैं कि उनके कई फिल्मों में वो एक्ट्रेसेस कभी काम नहीं करती जिनके साथ उनकी नहीं बनती। और यही कुछ साउथ की इंडस्ट्रीज़ में भी होता है, फिर वो चाहे अल्लू अर्जुन हो या महेश बाबू, रामचरण तेजा, सभी अपनी फिल्मों में उन्हीं एक्ट्रेस को साइन करते हैं जिनके साथ उनकी जमती हो या फिर वो न्यू कमर हो। आप क्या सोचते हैं अक्षरा सिंह के इस बवाल वाले इंटरव्यू के बारे में? हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा।